मैं बहुत ही एजुकेशन सिस्टम को मतलब मैं रेगुलर नहीं था।
सही। मतलब बंक करते थे क्लासें वगैरह।
अपने अब बंक भी कभी कभार आते ही नहीं था। बचपन से दो हज़ार टू थाउजेंड फिफ्टीन से एक फाइनेंशियल मार्केट्स का क्रेज़ था। बिल्कुल मुझे वालिद साहब ने बहुत इंसिस्ट किया कि यार उनको तो आपको पता है देसी पेरेंट्स को कहाँ समझ आती है इतनी टेक्निकल स्टफ़ की। तो काफ़ी इंसिस्ट किया कि इतना मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए सब कुछ किया, आपको काम करने की क्या ज़रूरत है। मेरे वालिद साहब को ये नहीं पता कि ये क्या कर रहा है, मेरे कज़न्स को नहीं पता कि ये क्या चीज़ है। ठीक है, वो बस ठीक है इतना समझ आता है कि स्टॉक मार्केट है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं पता उनको।
सही।
क्रिप्टो का फिर मुझे पता चला कि अच्छा आप इस तरह डिजिटल एसेट ओन कर सकते हैं, फास्ट ट्रांजैक्शन होती हैं। मुझे एक रिवोल्यूशनरी चीज़ लगी। तो सबसे पहले बंदे को अंडरस्टैंड करना है आप कौन सी कैटेगरी में फ़िट होते हो, लिहाजा आपकी एज क्या है, आ, मतलब ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग।
हम्म।
Let's say for example एक फैमिली का है तो चौबीस घंटे तो स्क्रीन के सामने नहीं बैठ सकता, या बारह दस घंटे पंद्रह घंटे की है टन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज।
हम्म।
बहुत रोज़मर्रा के ये हालात हैं, स्टोरीज आती रहती हैं, लोग लॉसेस का भी बताते हैं, क्वेश्चंस भी पूछते हैं कि किस तरह हम इन्वेस्ट करें। तो सबसे पहले बंदे को अंडरस्टैंड करना है आप कौन सी कैटेगरी में फ़िट होते हो, लिहाजा आपकी एज क्या है, आ, मतलब ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग।
हम्म।
Let's say for example एक फैमिली का है तो चौबीस घंटे तो स्क्रीन के सामने नहीं बैठ सकता, या बारह दस घंटे पंद्रह घंटे की है tons of responsibilities.
हम्म। Assalamu alaikum everyone, welcome to another episode. Uh, today we have a very important and special guest. Uh, एक ऐसा टॉपिक आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो पिछले प्रॉबेबली I think चार पाँच सालों से बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर डिस्कस किया जा रहा है, which is crypto. क्या है, कैसे शुरू हुआ, uh, पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा Facebook ग्रुप्स बन चुके हैं, लेकिन अभी तक उस तरह basic understanding I feel like at least मुझे इतना ज़्यादा नहीं पता। तो मैंने आज हारिस भाई को इनवाइट किया है कि वो थोड़ा सा आके हमें बड़ा सादी ज़बान में एक्सप्लेन करें कि क्रिप्टो है क्या, ये चलती कैसे है और आ, क्या कुछ इस दुनिया में हो रहा है। Thank you so much for coming Haris भाई।
Welcome ji.
सबसे पहले तो आ, हम लोग मेन उसमें जा, जा, जाते हैं। हारिस भाई, हम लोग थोड़ा सा डीप डाउन तो उसमें जाएंगे, लेकिन पहले मुझे थोड़ा सा अपनी एक अपब्रिंगिंग आप बताएं, आप कहाँ से हैं, बचपन में क्या पढ़ाई की, because जो चीज़ें भी आप कर रहे हैं वो तो मेरा नहीं ख्याल स्कूल यूनिवर्सिटीज़ में अभी भी शायद उस तरह पढ़ाई जाती हैं। सो थोड़ा सा एक अपना बैकग्राउंड अगर बता सकें।
जी, तो मैं बेसिकली पेशावर से हूँ।
और एजुकेशन मैंने बैचलर्स की है बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन में, लेकिन मैं इस करंट एजुकेशन सिस्टम का इतना बड़ा मतलब फ़ैन नहीं हूँ। कभी बचपन में बहुत ज़्यादा मतलब शौक़ था टीनेज लाइफस्टाइल में, अल्हम्दुलिल्लाह one of the prestigious institute से मैंने अपनी डिग्रीज कंप्लीट की, लेकिन यूनिवर्सिटी लाइफ में आने के बाद बस वो आहिस्ता आहिस्ता मैंने अपना कैरियर प्रोफेशन अपना चेंज कर दिया बिल्कुल। तो एजुकेशन सिस्टम का तो इतना बड़ा फ़ैन मैं नहीं हूँ, ये एक बेसिकली एक डिग्री पर्पस के लिए किया है कि बस एक डिग्री ले लें, नाम की डिग्री हो।
सो आपकी डिग्री किस किस चीज़ में थी?
बिजनेस।
ठीक है। सो लेकिन उसके अंदर तो ज़ाहिर है अभी पाकिस्तान में तो बहुत ही एक जेनेरिक किस्म का वो पढ़ाया जाता है, उसमें कोई स्पेसिफिक।
जी बिल्कुल एक जेनेरिक किस्म का पढ़ाया जाता है। और मैं जब फ़र्स्ट टाइम अपने क्लास में बैठा तो एक अजीब सी कैफियत थी, मतलब एक बिज़नेस स्कूल टीचर जो सैलरी लेकर वो मुझे बिज़नेस तरीके से सिखा रहा है कि यार मैं बिज़नेस किस तरह ऑपरेट करूं।
हम्म।
तो इस रैट रेस ने मुझे बहुत मायूस किया, इस वजह से मैंने इसको अपने कैरियर पाथवे से ही ड्रॉप ऑफ कर दिया।
सो आप ग्रेजुएट कब, किस किस साल में ग्रेजुएट हुए?
मैं ग्रेजुएट 2021 में ऑफिशियली हो चुका हूँ, लेकिन मैंने टू इयर्स अपने वेस्ट किए हैं, टू थ्री इयर्स ऑलरेडी।
सही। और आपका जो फैमिली बैकग्राउंड भी सारा बिजनेस और
जी सब बिजनेस अल्हम्दुलिल्लाह।
सो किस किस्म का वहाँ आप लोग बिजनेस या काम कर रहे हैं?
जी बेसिकली हम ख़ानदानी रियल एस्टेट के ताजिर हैं, सोसाइटीज़ बनाते हैं रियल एस्टेट की और इसको आगे जाकर फिर बेचते थे। तो real estate construction, developing, making societies, इन सब में हमारी इन्वॉल्वमेंट है।
सो उस तरफ क्यों आप नहीं गए? Because ज़ाहिर है वो ट्रेडिशनली तो पाकिस्तान में ये होता है कि वालिद साहब सारा कुछ करके फिर बच्चे भी you know mostly जो है वो आपने उधर ही जाना होता है।
बिल्कुल, मुझे वालिद साहब ने बहुत इंसिस्ट किया कि यार उनको तो आपको पता है देसी पेरेंट्स को कहाँ समझ आती है इतनी टेक्निकल स्टफ़ की, तो काफ़ी इंसिस्ट किया कि इतना मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए सब कुछ किया, आपको काम करने की क्या ज़रूरत है, तो आप ये मेरे साथ ही बिज़नेस करें, family business को ही टेक ओवर कर दें। तो एक बचपन से दो हज़ार टू थाउजेंड फिफ्टीन से एक फाइनेंशियल मार्केट्स का क्रेज़ था। ये चार्ट्स और ये एक आईफोन में एक ऐप होता था, आई उस टाइम आईफोन फोर था मेरे पास, आईफोन फोर में एक स्टॉक्स ऐप होता था।
सही।
तो बहुत कीन था कि यार ये चीज़ें सब किस तरह ऑपरेट होती हैं, ये चार्ट्स क्या हैं, ये स्टॉक को किस तरह परचेस करते हैं, बाइंग सेलिंग किस तरह करते हैं। तो उस टाइम से एक क्रेज़ किस्म का था और it was a passion to master this skill set.
So लेकिन जब आप पढ़ रहे थे या जो आपकी स्कूलिंग या कॉलेज या university, उस टाइम आपके ज़हन में क्या था कि क्या आगे जाके बनना है या करना है?
Ji ji जी बेसिकली मैं बहुत ही एजुकेशन सिस्टम को मतलब मैं रेगुलर नहीं था।
सही। मतलब बंक करते थे क्लासें वगैरह।
अपने अब बंक भी कभी कभार आते ही नहीं था।
सही।
अब बिहाइंड द सीन्स अपने गोल्स पे काम करता था। तो मुझे भी पता था कि यार पाकिस्तान में मेरे पर्सपेक्टिव से मेरा ऑलरेडी एक भाई डॉक्टर है, एम बी बी एस उन्होंने किए हुए, तो ये और डिग्रीज़ का क्या करना है, एक सी एस एस है, एक एम बी बी एस है, तो एक मैं इस लूप में नहीं फंसना चाहता, इस नाइन टू फाइव लूप में। मतलब बेसिकली ये जॉब ये मेरे दिमाग को ज़ेब नहीं देती ये चीज़, तो इसलिए मैंने ज़्यादातर फोकस किया कि यार मैं कुछ अपने गोल्स पे काम कर लूँ, कुछ पैसे मनी मेकिंग पे फोकस करूँ। मेरा और बहुत हर बंदे का एक ड्रीम होता है, बचपन से मेरा ये ड्रीम था कि यार कुछ इस तरह हो कि मैं मनी मेकिंग पे फोकस करूँ।
नहीं, लेकिन वो तो इतना पैसा तो वालिद साहब ने बनाया हुआ है, तो आपने क्या करना है और पैसा बना के?
जी, अपने पैसे बनाने का मज़ा ही कुछ और है। तो ये एक यंग एज में आपके साथ हो, घूमें फिरें, तो ऑब्वियसली वालिद साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह उनका बहुत बड़ा दिल है, कभी किसी चीज़ से इनकार नहीं किया, लेकिन मुझे इंडिपेंडेंस चाहिए थी, कुछ करना था, एक ज़ील, एक एंथुजियाज़म था जिसमें एक स्पिरिट कि कुछ करना है ज़िंदगी में।
सो, मुझे ये बताएं कि सबसे पहले जो है ये जो नई एक दुनिया है क्रिप्टो की और ये सारा ट्रेडिंग, ये कब आपने डिस्कवर किया?
जी, ये 2017 में। 2015 तक मुझे पता था कि यार बीटीसी क्या है, मुझे प्राइसेस वगैरह का पता था, लेकिन टेक्निकल नॉलेज मेरे पास इतना नहीं था। तो ऑफिशियली मैं 2017 में फाइनेंशियल मार्केट्स में एंटर हुआ, 2017 से अभी तक।
सो, लेकिन what was the moment, मुझे अगर थोड़ा सा उस तरह बताएं कि सबसे पहले जो है वो क्रिप्टो का आपको किस दिन पता चला या कैसे पता चला, किसने बताया?
एक इंटरनेट के ब्लॉग के ऊपर बेसिकली मैं Facebook ही स्क्रॉल कर रहा था और एक फीड पे कुछ डेली मेल वेबसाइट था मेरे ख्याल से, उसका एक ब्लॉग आ गया। मैंने क्लिक किया कि यार ये बिटकॉइन क्या है। फिर मेरा आहिस्ता आहिस्ता ऑलरेडी मेरा पैशन तो स्टॉक्स की तरफ था, चार्ट्स वगैरह की तरफ, मैं ऑलरेडी इस चीज़ों में बहुत इन था। लेकिन क्रिप्टो का फिर मुझे पता चला कि अच्छा ठीक है, एक डिजिटल आप इस तरह डिजिटल एसेट ओन कर सकते हैं, फास्ट ट्रांजैक्शन होती हैं, डिसेंट्रलाइज्ड है, तो मुझे एक रिवोल्यूशनरी चीज़ लगी। आ, और उस मोमेंट से लेकर अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह कनेक्शंस और मार्वलस जर्नी।
सो सो जब आपको पता चला सबसे पहली दफ़ा तो what was your sort of first step to go into this world?
बिकॉज़ उस टाइम तो पाकिस्तान में जनरली मेरे ख्याल से अभी तक टू बी ऑनेस्ट वो उतना main stream I feel like नहीं है जितना वेस्ट में भी नहीं है। मतलब ये नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, तो ज़ाहिर है। और दूसरा जनरली मतलब you know Karachi अब जैसे है तो वो एक फाइनेंशियल वैसे मार्केट है, तो वहाँ लोग बहुत ज़्यादा आई थिंक जितना मेरा एटलीस्ट एक्सपीरियंस है वो ज़्यादा गुफ्तगू इस वक्त ना इस्लामाबाद में ना लाहौर में या पेशावर में। तो जब आपने इसके ऊपर काम शुरू किया या डिस्कवर किया सबसे पहले, तो वो लाइक सर्कल कुछ आपको मिला कि you know किन लोगों से बात करें, कैसे उसको रिसर्च करें?
जी, इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ काफ़ी एक दफ़ा आहिस्ता आहिस्ता 2015 के अंदर मुझे पता चला कि बिटकॉइन क्या है। 17 के अंदर जब मैसिव रैली आई आहिस्ता आहिस्ता बिहाइंड द सीन्स मैं ये सारे फाइनेंशियल मार्केट्स बेसिकली इंटरकनेक्टेड है। इनकी जो अगर आप कह लें ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से इसमें एक टूल यूज़ होता है टेक्निकल एनालिसिस, सब मार्केट्स में एक किस्म का है एक। तो स्टॉक्स बेसिकली मैक्रो इकोनॉमिक्स पे, फंडामेंटल्स पे, टेक्निकल एनालिसिस पे बहुत रिलाई करते हैं, एज वेल फॉरेक्स भी उसके साथ। तो बैक एंड पे तो ऑलरेडी मेरे बेसिक्स क्लियर थे। क्रिप्टो 2017 के अंदर जब एक हाइप इसकी बनी तो इस चीज़ को फिर मैंने चेस किया आहिस्ता आहिस्ता। ऑलरेडी मेरा फ्रेंड सर्कल था जिसमें हम ये एनालिसिस वगैरह डिस्कस करते थे, तो उधर से काफ़ी दोस्त और गोरे दोस्त भी काफ़ी बने, आहिस्ता आहिस्ता बहुत पाकिस्तानी भी मिले। तो अल्हम्दुलिल्लाह it's been a tremendous journey.
लेकिन ये जब आपने घर या अपने जो बचपन के सॉर्ट ऑफ दोस्तों का सर्कल था उसमें जब ये जिक्र करना शुरू किया तो what was there इस तरह रिएक्शन
जी, अभी तक उस टाइम तो मैं आपको अभी की बात बता देता हूँ, उनको अभी तक समझ नहीं पड़ती ये है क्या, मेजोरिटी ये क्या कर रहा है।
कि बच्चा कर क्या रहा है?
मेरे वालिद साहब को ये नहीं पता कि ये क्या कर रहा है, मेरे कज़न्स को नहीं पता कि ये क्या चीज़ है। ठीक है, वो बस ठीक है इतना समझ आता है कि स्टॉक मार्केट है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं पता उनको।
सही।
मतलब इस चीज़ पे एजुकेशन की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है पाकिस्तान में।
लेकिन जब आपने उनको बताया लाइक ट्रेडिशनल तो ज़ाहिर है आप पहले तो आप डॉक्टर इंजीनियर से ही नहीं बाहर निकल सकते और वहाँ की बजाय बिल्कुल ही एक और उसमें, तो what was their sort of you know reaction या फीडबैक ओवरऑल?
ओवरऑल जी जी जी, बहुत अजीब। फैमिली से काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस थी कि यार आप क्या कर रहे हो, कैरियर क्यों होता है इतना सेफ साइड डॉक्टर, आप एमबीबीएस को ऑप्ट करो। मेरे वालिद साहब की बहुत ख्वाहिश थी कि मेरे दोनों बेटे डॉक्टर बने।
सही है।
तो एक आपको पता है ट्रेडिशनल माइंडसेट, तो जब मैंने ये आइडिया उनके सामने ये रखा कि यार इस तरह फाइनेंशियल मार्केट से ये क्रिप्टो है, तो वो वालिद साहब तो कह रहे थे क्या हवा में तीर मारने वाली बात कर रहे हो। <laughs>
सो मुझे मुझे थोड़ा सा बताएं अब as as a layman, मतलब मुझे मुझे भी नहीं पता, so I personally want to understand कि ये फाइनेंशियल मार्केट्स क्या हैं, और फिर ज़रा क्रिप्टो और ये सारी चीज़ें इन अ वेरी बिल्कुल simple way how would you explain?
ठीक है। जी, बेसिकली फाइनेंशियल मार्केट्स में आपके स्टॉक मार्केट आ जाता है, फॉरेक्स आ जाता है, क्रिप्टो भी इसके अंदर इन्वॉल्व है, लोग ऑप्शंस वगैरह भी ट्रेड करते हैं, सारी चीज़ें इसके अंदर कवर हो जाती है। लेकिन मेजर जो एक इसके अंदर एक फिनोमिनल फैक्टर है फाइनेंशियल मार्केट्स के अंदर, एक ही टूल है सब मार्केट्स में यूज़ होता है, उसको कहते हैं हम टेक्निकल एनालिसिस। मतलब फॉर एग्जांपल एक कंपनी है, मैं आपको बता दूं, लेट्स से एप्पल, ठीक है, उसका तो फंडामेंटल एनालिसिस न्यूज़ बेस बंदा देख लेगा कि यार ठीक है न्यूज़ पॉजिटिव है नेगेटिव है, क्या इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे हैं कम हो रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग एक रैशनल जजमेंट बंदा कर लेता है। लेकिन एक टूल है उसको हम कहते हैं टेक्निकल एनालिसिस, जो आपने अक्सर देखा होगा चार्ट्स पे, ये चार्ट्स जो लोग स्टॉक मार्केट्स में और कंप्यूटर्स पे चार्ट्स देखते हैं, ये टेक्निकल एनालिसिस बेसिकली एक टूल है जो आपको हेल्प करता है किसी भी फाइनेंशियल मार्केट के एक पेयर को एनालाइज करने में।
Hmm
तो किसी भी पेयर को लेट से आप ले लें, बिटकॉइन को, फॉरेक्स के पेयर्स को ले लें, यूरो यूएसडी को, एप्पल के स्टॉक को ले लें, टेस्ला को दे ले लें। अगर आपने अपनी प्रोबेबिलिटी लगानी है, एक जजमेंट, एक बायस पास करना है, किसी को बताना है, अगर आपसे फॉर एग्जांपल आप मुझसे पूछें कि यार हारिस साहब का क्या पर्सपेक्टिव है बिटकॉइन के ऊपर, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा मुझे चार्ट दिखाओ इस चीज़ का।
hmm
तो सर्टन स्ट्रेटजीज
so वो चार्ट का मतलब है कि बेसिकली ट्रेंड जो है वो आप स्टडी करते हैं।
जी, मैं ओवरऑल इसका जायज़ा लेता हूँ, स्टडी करता हूँ कि हायर टाइम फ्रेम्स एक ट्रेंड क्या चल रहा है मार्केट में और अभी इस मोमेंट में क्या एक्ट करना चाहिए।
सो सो थोड़ा सा अगर आप क्रिप्टो का बताएं कि ये आई चीज़ कहाँ से है, मतलब पाकिस्तान में जैसे आपने कहा कि 2016-17 के आसपास जो है वो एक you know ये नाम हमने शुरू सुनना शुरू किया कि जी बिटकॉइन है और इथीरियम है, और लोगों ने घरों के अंदर जो है वो पूरी की पूरी you know चीज़ें और वो लगाना शुरू कर दी और पूरा, और फिर हमने देखा कि इंटरनेशनली जो है वो एक बहुत ज़्यादा इसका शुरू हुआ। सो पूरा ये चीज़ जनरली जो है वो कब इस ये इंडस्ट्री पूरी की पूरी शुरू हुई है?
ये एक सतोशी नाकामोटो नामी शख्स था, उसकी आइडेंटिटी अभी भी एनोनिमस है, किसी को नहीं पता वो कौन है, ये किधर है। इसने बेसिकली बिटकॉइन का वाइट पेपर इंट्रोड्यूस किया था। Basically he wanted to combat the financial system. एक करंट बैंकिंग जो सिस्टम है इसको मतलब इससे एक सेपरेट इसने एक फाइनेंशियल सिस्टम बना दिया जो डिसेंट्रलाइज्ड है।
सही। हम्म
uh, बिल्कुल इसमें एक सेंट्रल पार्टी इन्वॉल्व नहीं होती, जिसको हम थर्ड पार्टी कहते हैं।
सही।
फॉर एग्जांपल अभी अगर मैं बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शन कर रहा हूँ तो एक किसी को पैसे भेजने, ऑब्वियसली आर्बिटार बैंक के बीच में, थर्ड पार्टी बैंक के। और अगर मैं क्रिप्टो के थ्रू पेमेंट सेंड करता हूँ किसी के थ्रू तो अनोनिमस, डिसेंट्रलाइज्ड है और आपका पूरा जो एक ब्लॉकचेन के ऊपर रिकॉर्ड है सारा आ जाता
सही। लेकिन जो सतोशी है उसका तो अभी तक मेरे ख्याल से किसी को नहीं पता चल सका कि कोई कहता है वो जापान से है, कोई कहता है कि एक ऑर्डिनरी नाम है, कोई कहता है कि ये प्रॉबेबली फाइनेंशियल मार्केट्स का ही कोई बंदा है जिसने ये सारा
है। जी, किसी को नहीं पता चलता। बिल्कुल, हर बंदा अपना एक ओपिनियन देता है, थ्योरी एक कॉन्स्पिरेसी बनाता है, ये ये इसने की है, ये इस कंट्री ने इसको फॉर्म किया है, किसी को किया, लेकिन अनोनिमस है।
थ्योरी इसके ऊपर है। सो अब अगला ज़रा you know सवाल ये है कि अब किसी का इंटरेस्ट आ गया और you know as a as a as a analyst आप कह लें या जनरली एज अ सिटीज़न अब आपने इन्वेस्ट करना है और आपको पता है कि यार वो जो एक ट्रेडिशनल माइंडसेट है कि जी वो प्लॉट ले लो, ज़मीन ख़रीद लो या फिर म्यूचुअल फंड्स हैं। सो ये वाली चीज़ जो है वो और सो let's say अगर मैं एक आम बंदा हूँ और मेरे पास पाँच लाख, दस लाख, एक लाख रुपए है और मेरे सामने ये सारे ऑप्शंस हैं कि जी मेरे पास गोल्ड भी है जो एक you know सबसे पुराना मेथड चलता हुआ आ रहा है, फिर मेरे पास स्टॉक्स हैं, फिर मेरे पास म्यूचुअल फंड्स हैं, फिर मेरे पास क्रिप्टो है। So why would like one person मतलब इस साइड के ऊपर मैं मूव हूँ rather than going into the traditional sort of जो पूरा का पूरा राउट है?
जी, सबसे पहले तो मैं ऑब्ज़र्व करूँगा कि मार्केट शिफ्ट मोमेंटम कौन से जगह पे फेवरेबल है, ट्रेंड किस साइड पे स्ट्रॉन्ग है, और ऑब्वियसली इसको जानने के लिए मुझे एजुकेशन की ज़रूरत होगी। तो कोई से भी अगर मेरे पास मेरे अपने स्टूडेंट्स हैं, थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं, फॉर एग्जांपल एक बिगिनर आता है कि हारिस भाई मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ, तो बेसिकली मैं उसको कहूँगा कि आप सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस से स्टार्ट करें। टेक्निकल एनालिसिस एक टूल है, आपको किसी भी फाइनेंशियल मार्केट में हेल्प करेगा एक एसेट को, एक स्टॉक को, एक कॉइन को, एक क्रिप्टो को एनालाइज करने में, किसी भी पेयर को। तो अगर आपकी प्रोबेबिलिटी देखें, trading is game of probabilities, ये एक प्रोबेबिलिटीज़ की गेम है, लेकिन हम चांसेस ले सकते हैं अगर हमारी एजुकेशन नॉलेज अच्छी हो। तो अगर मुझे पता हो कि यार किस टाइम सेल करना है, किस टाइम बाय करना है, किस टाइम मैंने साइड वेज बैठना है, किस टाइम मार्केट से एग्जिट करना है, तो this would help me a lot in my journey. तो बेसिकली मैं स्टूडेंट्स को यही कहता हूँ कि आप ज़्यादा फोकस करें टेक्निकल एनालिसिस पे, टेक्निकल एनालिसिस को समझें, ट्रेडिंग साइकोलॉजी के साथ आप ब्रीफली अंडरस्टैंड करें, डिटेल में अंडरस्टैंड करें कि ये चीज़ क्या है, क्योंकि पैसा एक ऐसी चीज़ है जी कि आप किसी चीज़ जगह भी इन्वेस्ट करोगे तो ऑब्वियसली इसके साथ इमोशंस आते हैं, emotions like greed, fear, excitement, frustration, depression, एक फेजेस हैं।
हम्म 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 हम्म
तो इसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। बंदे अक्सर आपको अगर किधर इन्वेस्ट करते हैं इरेशनल डिसीजंस की वजह से, फियर की वजह से पैनिक सेलिंग करते हैं, लॉस में बेच देते हैं, निकल जाते हैं, कभी ओवर एक्साइटमेंट की वजह से उल्टे सीधे इन्वेस्टमेंट्स करते हैं फाइनेंशियल मार्केट्स। तो financial markets indeed trading is one of the most difficult skill set. It is rewarding but it is one of the most difficult skill set.
सही।
लेकिन अगर इसको आप आते हैं मास्टरी की तरफ और और लोगों के एक्सपीरियंसेस से देखते हैं कि यार इसके क्या मिस्टेक्स है इस बंदे के, मैं इससे सीखूं, इसकी मिस्टेक से सीखूं, इसकी जर्नी से सीखूं, इससे हिकमत लूँ, विजडम लूँ, तो I will perform lot better.
So अभी आपने जैसे लर्निंग की बात की तो हम लोग Facebook पे मुझे तो रोज़ाना एड्स आ रहे होते हैं कि जी मेरा कोर्स ज्वाइन कर लें और ये मेरा वकार ज़का का ग्रुप जो है वो सबसे probably you know one of the most famous groups और उसमें एक बहुत ज़्यादा मैं जब मिला एक दफ़ा वकार भाई को तो मैंने ये पूछा कि वो लोग कहते हैं कि जी वो एक बंदा हज़ार रुपया देता है तो पचास हज़ार लोग हैं तो आप दो तीन करोड़ रुपया यहाँ से। तो वो एक इतनी ज़्यादा फिर you know ज़ाहिर है उसके अंदर कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी हैं और you know what ever but ज़ाहिर है वकार ने बहुत ज़्यादा एक एक आप I think कुछ लोगों में थे जिन्होंने प्रॉब्ली 2017, 18, 19 से ही जो है वो इसके ऊपर बात करना शुरू की, वकार ने शुरू की। अब हम लोग देखते हैं कि बहुत से ग्रुप्स हैं पाकिस्तान के अंदर और बहुत से लोग हैं कि जी वो लीगल है नहीं लीगल है। अभी आजकल आप मेरे ख्याल से देखें तो बाइनेंस के बाइनेंस उर्दू शायद शुरू हो गया है तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा learning. So how do you feel like कि जो पूरा का पूरा सोशल मीडिया है एक आम बंदे के लिए वहाँ बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें हैं। अब ज़ाहिर है एक आम बंदा वो सीखना चाहता है, उसको तो अब इतना नहीं पता कि कहाँ वो जाए कहाँ ना जाए, किस बंदे को फॉलो करे। So what are the steps like एक बेबी स्टेप्स आपके ख्याल से क्या होने चाहिए कि should he or she start with like एक YouTube पहले you know एक जो फ्री चीज़ें पड़ी हुई हैं, यूडेमी है या और इस तरह की, और वहाँ से फिर एक स्पेशलाइज कोर्सेज की तरफ जाना शुरू हो।
जी, तो देखिए आपने बहुत अच्छी बात की कि मैं रोज़ाना एड्स वगैरह देखता हूँ। ये बहुत इवन मैं भी अगर अपने Facebook फीड खोलूँ भरा होगा इस चीज़ से, क्योंकि वो आपकी एक्टिविटी को ट्रैक कर होते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको एड्स दिखाता है जिस चीज़ को आप पसंद करते हैं।
हम्म
Financial markets highly manipulative markets हैं, as like any other industry. एक बंदे के लिए एक एक सेफ हेवन ये होता है, ठीक है। आपको पता है जहाँ एक फेमस कहावत भी है, जहाँ किसी को पता चले इधर सोने वो शॉल बेचता है, आपको इस चीज़ का पता होगा।
सही।
तो बेसिकली हर बंदे के दिमाग में एक फैंटेसी है, एक से दो, दो से तीन, चार से पाँच, मैं आज बाई करूँगा स्क्रीन के सामने, और एक पूरा इमेज बना होता है, लैपटॉप्स लगे होंगे और स्क्रीन लगी होंगी, एक बेसिकली उनके अंदर जज्बात को ट्रिगर किया जाता है।
हम्म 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 हम्म
ये गलत अप्रोच है, ऐसा नहीं करना चाहिए। सबसे पहले अगर आप मुझसे पूछें, मैं एक कभी भी ऐसे बिज़नेस के अंदर इन्वेस्ट नहीं करूँगा जो मुझे उसके बेसिक्स नहीं पता कि बिज़नेस ऑपरेट किस तरह होता है और इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या है, मैं अपना रिस्क कैसे मैनेज कर सकूँ, तो मैं कभी भी ये चीज़ नहीं एक्सपेक्ट करूँगा एक कि मैं इसके अंदर डाइव इन करूँ इस बिज़नेस के अंदर। सबसे पहले मैं जानूँगा यार ये बिज़नेस मॉडल है क्या, मैं ये टेक्निकल एनालिसिस क्या चीज़ है, रिस्क मैनेजमेंट क्या होता है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी क्या चीज़ होती है, ह्यूमन जो हम इसको इमोशंस कहते हैं।
हम्म।
मैंने आपको बताया ना, पैसा एक ऐसी चीज़ है जहाँ इमोशंस इन्वॉल्व होते हैं, फियर, ग्रीड, सब कुछ इसके साथ। तो हम इसके बेस के ऊपर डिसीजंस लेते हैं। तो फाइनेंशियल मार्केट्स एक हाईली मैनिपुलेटिव इंडस्ट्री है। जिस तरह मैंने आपको बताया, हर बंदा शवल बेचने की कोशिश इधर करता है। तो मैं कभी भी हरगिज़ किसी न्यूबी को नहीं सजेस्ट करूँगा कि डायरेक्टली आप अपनी यूथ को स्पेशली कहूँगा। ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तो थर्टी सिक्स थाउजेंड की कम्युनिटी भी है अपनी, बहुत स्टूडेंट्स हैं। स्टार्ट में काफ़ी जो मैंने बनाया यही इशू था स्टूडेंट्स का कि ये लोग पैसा लाते थे और पैसा इनका लॉस हो जाता था due to their own decisions, mistakes.
हम्म। सही है।
फिर ब्लेम गेम शुरू हो जाता है, इससे सीखा है उससे सीखा है, कोई अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटेबिलिटी की बात नहीं करता कि यार ये मेरी गलती है, मैं क्यों आऊँ इसी ऐसी चीज़ के अंदर। तो
सो आपके पास इस तरह की तो स्टोरीज़ काफ़ी होंगी कि लोग आए होंगे कि जी I don't know मेरे पैसे वो हो गए या मैं इन्वेस्ट बहुत ज़्यादा करना चाहता हूँ, या उस तरह की कोई इंटरेस्टिंग कोई स्टोरी अगर आप शेयर कर सकें।
जी, बहुत रोज़मर्रा के ये हालात हैं, स्टोरीज आती रहती हैं, लोग लॉसेस का भी बताते हैं, क्वेश्चंस भी पूछते हैं कि किस तरह हम इन्वेस्ट करें क्या। तो एक मेरे पास एक ख़ातून आई थी, आ, पिछले साल की बात है। तो उनने मुझसे एक अर्ज़ किया कि मैंने अपनी ज्वेलरी बेची है, ज्वेलरी मैं चाहती थी मेरी किचन इनकम थोड़ी सी आना स्टार्ट हो जाए, और मैंने एक पोजीशन ली हुई है, एक ट्रेड ली हुई है, तो ये लॉस में भी जा रही है। तो इसका कुछ बेसिक पता था, लेकिन मतलब फॉर एग्जांपल ए बी सी उसको आती थी, अंदर के टेक्निकल्स और सिस्टम से बिल्कुल बेवाकिफ़ थी।
मतलब उसको बेसिक पता था, सही। सही सही। ठीक है।
तो मैंने उनको कहा मेरी बहन आप तो आ, ये तो डिज़ास्टर है, तो गलत आपने किया है, आपको लर्निंग की ज़रूरत थी, आपने गलत डिसीजंस लिए हैं और ये आपको कॉस्टली पड़ेंगे।
सही।
और वो अनफॉर्चुनेटली लिक्विडेट हो गई।
हम्म। सही।
मेरा अल्लाह शाहिद है बड़ा दिल खफा हुआ इस चीज़ पे कि यार ये हो रहा क्या है लोगों के साथ, रोज़ बरोज़ ग्रुप्स फॉर्म हो रहे हैं और मतलब गलत गाइडेंस है एक यूथ के अंदर, और स्पेशली ये टीनेजर्स एटीन टू नाइनटीन ट्वेंटी, ये ऐसी एज होती है कि इनको आप एड्स वगैरह और ये चीज़ें दिखाते हो तो ये लोग कहते हैं लैपटॉप लाइफस्टाइल है, बैठ कर बस पैसे होंगे, ये होगा।
हम्म। हम्म। हाँ। सही। आई थिंक अभी तो एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने नोटिस करना शुरू की है स्पेशली ऑन टिकटॉक, कि जो यंग बच्चे हैं ना उन्होंने इन्वेस्टर्स लिखना शुरू कर दिया अपनी बायोज में।
जी,
अब वो आप देखते हैं कि ये इन्वेस्टर्स पे एक दो से मैंने बात भी की एंड they were like कि हाँ वो हम लोग क्रिप्टो के अंदर you know I am investing या एन एफ टीज़ मेरे पास ये हैं और इस तरह की चीज़ें हैं। तो एक ज़रा एक बिल्कुल नया ट्रेंड मेरे ख्याल से वो शुरू हो रहा है।
बिल्कुल जी, हर बंदा दो लफ्ज़ सीख रहा है, अपनी Facebook की बायो डाल रहा है। Bitcoin enthusiast, trading expert, web three point two expert, N F Ts lover, अजीब उल्टे सीधे टिकटॉक पे Instagram पे रोज़मर्रा आप देखेंगे। लेकिन ये एक आपको पता है सोशल मीडिया एक मेजॉरिटी लोगों का एक फेक दिखावा होता है, कुछ भी इन रियलिटी से बहुत दूर है ये चीज़।
और वो मतलब आपका मेन मकसद क्या था कंपनी फॉर्म करने का?
मेरा मेन मकसद ये था कि हम रिस्क मैनेजमेंट पे आवाज़ उठाएं, टेक्निकल एनालिसिस पे। यूथ तबाही की तरफ जा रही है, हर बंदा अपने पैसे डुबो रहा है, किसी का दो सौ डॉलर, तीन सौ डॉलर, चार सौ डॉलर, मतलब फॉर यंग टीन एज पैसे ख़राब कर रहा है।
हम्म।
तो why not इनको अगर प्रॉपर एजुकेशन दिए जाए, जो अल्लाह ने मुझे नॉलेज दी है इनको मैं अगर दे दूँ, ठीक है, तो ये लोग भी एक्सेल कर लें।
सही।
इन रिटर्न देखें इस चीज़ का, मतलब मैं तो यकीन करता हूँ देने से वाकई बढ़ता है।
हम्म।
इन टर्म्स ऑफ अगर आप देख लें दीनी लिहाज से भी ये एक सदक़े जारिया है, सवाब भी है, और एक आपको एक अटेंशन मिलती है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
दोनों अगर साइंटिफिकली भी आप मुझसे पूछें और दीन के पर्सपेक्टिव से भी पूछें, देने से बंदे की क्रेडिबिलिटी, मतलब क्रेडिबिलिटी अच्छी होती है, लोग आपके ऊपर ट्रस्ट करते हैं, अगर और ट्रस्ट करते हैं तो आप आपके पास अटेंशन है, अटेंशन इक्वल्स टू एनर्जी, ठीक है, तो इंडीड देना चाहिए, इससे बढ़ता है।
हम्म। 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 So so what would be your suggestion, let's say अगर आज से मैं चाहता हूँ कि यार मैं इस पूरी चीज़ के अंदर जाऊँ और इसको एक्सप्लोर करूँ, सो सबसे पहला स्टेप मुझे क्या करना होगा?
आपने सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस सीखना है, सबसे पहले आपका वो काम है बेसिक टेक्निकल एनालिसिस।
सो सबसे पहला वो काम है, ठीक है, ठीक है,
देखें लोगों की प्रायोरिटीज़ होती हैं, मैं आपको डिफ्रेंशिएट करता हूँ। इन्वेस्टर, ट्रेडर। ट्रेडर का काम है ख़रीद और फ़रोख्त, बाइंग सेलिंग करना। वो अपना कभी कैपिटल स्टक नहीं कर सकता क्योंकि उसके पीछे सप्लाई चेन में इश्यूज आ जाएंगे।
सही, हम्म,
इन्वेस्टर उसका ठीक है, स्टमक उसका फुल होता है, पैसे उसके साथ होते हैं, और वो एक पर्सपेक्टिव से मार्केट को देखकर ठीक है लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करता है, इफेक्ट नहीं पड़ता उसको।
सही, हम्म,
एज फॉर ट्रेडर, ट्रेडर अपने पैसे स्टक नहीं कर सकता कभी भी।
सही,
पाकिस्तान में मसला ये है, बच्चों ने इसको उल्टा कर दिया है। जिसके पास छोटी पोर्टफोलियो वो इन्वेस्ट कर लेता है और घंटे बाद देखता है प्राइस क्यों नहीं बढ़ रही।
हम्म। सही।
ठीक है, तो ये गलत अप्रोच है टुवर्ड्स द मार्केट्स.
हम्म।
और फिर आपको पता है एक कॉमन फिनोमेना है इस चीज़ का, same thoughts leads to same choices. सारा दिन अगर मेरे दिमाग में थॉट्स होंगे तो मैं सेम चॉइसेस पिक करूँगा, सेम चॉइस पिक करूँगा तो वो ऑब्वियसली सेम बिहेवियर मेरा होगा, बिहेवियर होगा तो एक्सपीरियंस होगा, सेम एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस के रिजल्ट, मेरे डिसीजंस।
हम्म। हम्म। सही। हम्म।
अगर मैं बिहेव करूँ तो डिसीजंस ले रहा हूँ ना, इग्नोरेंट डिसीजन ले रहा हूँ, इरेशनल बाइंग सेलिंग के।
सही।
तो सबसे पहले बंदे को अंडरस्टैंड करना है आप कौन सी कैटेगरी में फिट होते हो, लिहाजा आपकी एज क्या है, आ, मतलब ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग।
हम्म।
Let's say for example एक फैमिली का है तो चौबीस घंटे तो स्क्रीन के सामने नहीं बैठ सकता, या बारह दस घंटे पंद्रह घंटे की हैज़ टन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़।
हम्म।
तो ठीक है, उसके पास अगर बेसिक नॉलेज हुआ, टेक्निकल एनालिसिस का भी, रिस्क मैनेजमेंट का भी, मार्केट ट्रेंड का भी उसको पता हो, वो वाइसली इन्वेस्ट कर सकता है।
हम्म।
बच्चे के पास अगर नॉलेज हो कहाँ बाई करना है, सेल करना है, कौन सी स्ट्रेटजीज यूज़ करनी है, वो भी अच्छे डिसीजन ले सकता है।
हम्म।
लेकिन लिहाजा मैंने आपको बताया ना, दो चीज़ों को हम गलत कर देते हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैं प्लॉट लूँ, अगले दिन उसके दो दिन बाद बैठ जाऊँ कि यार ये अप्रिशिएट क्यों नहीं हो रहा, दैट वुड बी स्टूपिडिटी।
सही। हम्म।
तो ये मसाइल हैं थोड़े पाकिस्तान के स्टूडेंट्स के, यंगस्टर्स के।
हम्म।
इंशाल्लाह टाइम, पैसेज ऑफ टाइम के साथ इम्प्रूव हो जाएंगे। लेकिन अगर आपने सीखना है, सबसे पहले आपका काम है टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस आप सीख गए तो समझें आपको मार्केट मतलब डायनेमिक्स का पता चल गया।
सही।
अकेले क्रिप्टो नहीं, ये टूल एक टूल है, हथियार।
हम्म।
आप इसको किस तरह यूज़ करते हैं स्टॉक्स में, सारे स्टॉक्स में, फॉरेक्स में, क्रिप्टो में, आप किसी पर्सपेक्टिव से अगर यूज़ करते हैं।
तो वो सारी फाइनेंशियल मार्केट्स में फिर।
अगर आप आपसे मुझसे पूछें, मैं एक ट्रेडर हूँ और इन्वेस्टर भी, स्ट्रॉन्ग कमांड मेरा टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर है। मैं इन, इतना डीपली इन टेक्नोलॉजीज़ के अंदर नहीं गया, ठीक है। बेसिकली मैं एक ट्रेडर और इन्वेस्टर हूँ।
हम्म।
मेरा स्किल क्या है? टेक्निकल, स्ट्रॉन्ग टेक्निकल एनालिसिस और एक्सपीरियंस। तो अगर आपने भी ज्वाइन करना है, इस इंडस्ट्री में आना है, सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस आपके पास नॉलेज होनी चाहिए।
ठीक है।
और one of the most important aspects of trading, it is risk management.
हम्म।
Market Wizards जब मैंने बनाया दो हज़ार इक्कीस में, एक बंदे को लफ्ज़ नहीं पता रिस्क मैनेजमेंट का, लफ्ज़ नहीं।
अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो बहुत ज़्यादा एक ग्रोथ हो गई है। हर गली गली के बच्चे बच्चे को, ख़ातून को पता है कि यार रिस्क मैनेजमेंट, मेरी कम्युनिटी मेम्बर्स को पता है कि रिस्क मैनेजमेंट क्या है।
हम्म सही।
तो बहुत क्रूशल एलिमेंट है, एक बैकबोन है।
हम्म
अगर आप मैं देख लो इंसान का स्पाइनल कॉर्ड अगर डैमेज हो जाता है पूरी जिस्म की फंक्शन ख़राब हो जाती है। सेम गोज़ फॉर ट्रेडिंग, ठीक है।
हम्म सही।
ट्रेडिंग में रिस्क मैनेजमेंट क्यों ज़रूरी है? अगर फॉर एग्जांपल हज़ार डॉलर पोर्टफोलियो एक बंदे की और वो उसको ठीक है, उसका टेक्निकल एनालिसिस स्ट्रॉन्ग है, उसने एक चीज़ बाई कर दी, एक चीज़, एक एसेट, एक कॉइन बाई कर लिया। स्टॉक्स में एसेट कहेंगे, क्रिप्टो में इसको कॉइन कहेंगे, कोई पेयर बाई कर दिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो पेयर लॉस में चला गया उससे।
हम्म हम्म
तो अब ये बंदा, इसने पूरा कैपिटल लगाया हुआ है क्योंकि इसको मनी मैनेजमेंट का आर्ट नहीं आता और ट्रेड मैनेजमेंट का, मनी मैनेजमेंट का, रिस्क मैनेजमेंट, इसको ये चीज़ नहीं पता। तो थोड़े से लॉस में जाएगा ये बच्चा, क्या करेगा, इसके इमोशंस होंगे कि यार ये मैं लॉस कट ऑफ कर दूँ, लॉस कट ऑफ कर दूँ, वरना ये और पैसे मेरे डूब ना जाएं।
हम्म
ठीक है, फर्स्ट प्लेस में लॉस करके निकल जाएगा। नेक्स्ट स्टेप उसका, इसके बाद नेक्स्ट जो इसका स्टेप होगा, फिर ये कंसिडर करेगा loss recovery.
हम्म
Immediately trade close करने के बाद कि शबा शबा अभी मैं जल्दी लॉस किसी तरीके से मैं आज ही रिकवर कर दूँ।
हम्म हम्म
मैंने आपको बताया ना, same thoughts, same choice, same behaviour, same experience. Thoughts क्या होंगे? लॉस रिकवरी के, जल्दी जल्दी।
हम्म
चॉइसेस, जज्बाती चॉइसेस लेगा, इग्नोरेंट डिसीजंस। बिहेव क्या करेगा? इम्पल्सिव। तो दोबारा गलत ट्रेड लेगा, फिर से लॉस में जाएगा। तो एक पूरा एक कांस्टेंट मेंटल बैटल है, कौन सा ख़त्म हो जाएगा ये बंदा।
तो सब कुछ ही ख़त्म हो जाएगा वैसे। सही।
फिर कहेगा आखिर में trading it's not for me, quit कर देगा ये चीज़।
हम्म
लेकिन अगर आपके पास सॉलिड रिस्क मैनेजमेंट का आइडिया प्रिंसिपल्स हैं और मैं कोई भी ट्रेड लेने से पहले मेरा दिमाग कैलकुलेटेड है कि यार ट्रेड लेने से पहले मुझे पता है मेरा इतना प्रॉफिट होगा, मेरा इतना लॉस होगा, आपके इमोशंस सप्रेस हो जाते हैं,
हम्म और ये आपको अगर नॉलेज अच्छा है तो पता चल सकता है आपको ये बात।
पता चल सकता है सब कुछ एडवांस में यार ठीक है, अगर trading is game of probabilities, मेरी प्रोबेबिलिटी ठीक है, ये प्रॉफिट है, लॉस किया कैलकुलेटेड लॉस है, इससे एक्सीड नहीं कर सकता, दैट्स इट।
सही। हम्म ठीक है।
तो इसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप है रिस्क मैनेजमेंट, टेक्निकल एनालिसिस के बाद, and you are good to go. और आपके साथ with the passage of time experience, एक बच्चा जब स्विमिंग सीखता है तो खुद ही आहिस्ता आहिस्ता समझने लग जाता है।
सही। हम्म हम्म
लेकिन अगर आपका टीए बेसिक है, रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रॉन्ग है, you will excel in financial markets, I can guarantee that.
हम्म सही।
तो ट्रेडर इन्वेस्टर की तो मैंने आपको बता दी कि ट्रेडर इन्वेस्टर में फ़र्क क्या है और इसको डिफरेंशिएट किस तरह किया जाए।
इसके बाद बेसिक टी है आपका टेक्निकल एनालिसिस। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बंदा सीख लेगा, आ, सब मटेरियल अवेलेबल है हर जगह पे, बंदा सीख लेगा। रिस्क मैनेजमेंट पाकिस्तान में 2021 तक one of the most crucial. If you are one of the best technical analyst, risk management नहीं आती, you'll always struggle, you'll always lose in the financial markets. मतलब आपको मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ रिस्क मैनेजमेंट की। एक कैसीनो है और एक गैम्बलर है। कैसीनो वालों का स्टेटिस्टिक्स बहुत मजबूत होता है, मतलब वो तो बिजनेस एंटिटीज़ हैं, बिजनेस कर रहे हैं, ऑब्वियसली उनको भी पता है गैम्बलर को एक दो दिन प्रॉफिट दूंगा, एंड में से सब कुछ मैं दोबारा वापस ले लूँगा।
हम्म हम्म सही।
उनका स्टेट्स इतना मजबूत होता है तो उसको पता होता है कि ठीक है प्रोबेबिलिटी वाइज इसको थोड़ा प्रॉफिट दूंगा, ये और ग्रीडी होगा और इन्वेस्ट करेगा और इन्वेस्ट करेगा, in the end I would take everything back from him.
Hmm
Same goes for the financial markets.
सही।
एक यूनिवर्स है, फुल फ्लेज्ड आर्मी, और आपके साथ एक आ, कह लें कि एक छोटा सा बैट है प्लास्टिक का, आप जा रहे हैं उनसे कम्पीट करने के लिए। तो अगर आपकी रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रांग है, रिस्क मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स आपके ऑन पॉइंट है, you'll always be the casino, ठीक है, नॉट द गैम्बलर।
हम्म so you can predict basically. सही।
गैम्बलर आज लगाएगा हज़ार प्रॉफिट होगा, पूरे घर कुछ शोर मचाएगा, मुझे प्रॉफिट हुआ, नेक्स्ट डे बचाएगा, दोस्तों की महफिल में कहेगा, तुक्का लग जाता है।
हम्म
तीसरे दिन मार्केट टेक्स एवरीथिंग बैक, सब कुछ दोबारा आपसे ले लेती है।
सही।
आप कहते हो ये क्या हुआ, सारे ड्रीम्स शटर्ड। तो ये बहुत इमोशनल एक ट्रॉमा बंदे को कॉज करता है, इन टर्म्स ऑफ फिजिकली भी फाइनेंशियली भी।
सही।
तो आपने इस चीज़ को देखना है। इसके ऊपर मेरे काफ़ी डिटेल में वीडियोस मौजूद हैं ट्रेडिंग साइकोलॉजी रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर, लेकिन it's one of the most core things.
सही। हम्म
दो चीज़ें, technical analysis, risk management and practice, you are good to go.
सही। सो अगर लेट्स से अगर हम लाइक इस कॉन्वर्सेशन को क्लोज करें, सो अगर एक बंदा आपका ग्रुप ज्वाइन करता है तो वहाँ ये तीनों चारों चीज़ें जो हैं यू विल बेसिकली लर्न। और उससे भी ज़्यादा आप कह रहे हैं कि स्टार्ट विद एक जो फ्री इन्फॉर्मेशन पड़ी हुई है यूडेमी, आगे पीछे आपके कोर्सेज हैं, बहुत से और लोगों के हैं, कि एक दफ़ा पहले अपने आप को एजुकेट करना ज़रूरी है, then like you go into basically this this world.
Basically education must है। आप बिजी हैं जो भी हैं, basics you have to clear them at any cost.
सही।
ये आपके लिए बेटर है। आप अच्छे डिसीजंस करोगे, अच्छे थॉट्स होगे, you will make good wise decisions.
और Market Wizards पे बिल्कुल कोई से स्टूडेंट मेरे ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह इतना प्रोग्रेस हमने कर दी है कि मेरे स्टूडेंट्स अब ग्रुप्स बना रहे हैं।
हम्म।
मतलब एक स्किल उनको मिल गया ना, अब एक बंदा, बंदे के पास कैपिटल नहीं है और मसला आ जाता है, बंदे के पास कैपिटल नहीं है, उसने टेक्निकल एनालिसिस का स्किल सीख लिया, अब वो क्या करते हैं, वो अपनी सर्विसेज बेचते हैं।
हम्म। सही। एज अ कंसल्टेंट वो अब सही।
सर्विसेज बेचते हैं एज अ कंसल्टेंट, मतलब बेचते हैं, बहुत हो रहा है पाकिस्तान में। और Market Wizards ने मैं कंसिडर करता हूँ एक रिवोल्यूशन पाकिस्तान में कॉज किया।
सही।
बहुत लोगों की ब्रेड एंड बटर इससे लग चुका है, मतलब एक स्किल वो लोग आके बेच रहे हैं स्किल को, टेक्निक लोगों को एनालिसिस प्रोवाइड कर रहे हैं और they charge certain amount of money.
हम्म। हम्म। सही।
तो एक बंदा अगर कैपिटल रेस करने में भी आए, बिल्कुल आप कर सकते हैं, आपके पास अच्छी नॉलेज है, प्रैक्टिस है, कैपिटल नहीं है। One trillion dollar market cap है, बहुत बड़ा मार्केट है, बहुत बड़ा, आप इसमें अपनी सर्विसेज बेचते हैं, you will make money अगर आपके पास नहीं।
हम्म। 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 सही।
और आपके पास कैपिटल है, नॉलेज आपको चाहिए।
सही।
पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सारे कोर्सेज फ्री मौजूद हैं, मेरे मॉडरेटर्स फ्री असिस्ट करते हैं लोगों को, फ्री रिप्लाई करते हैं कोर्सेज से।
सही।
जिनको उनको क्वेश्चन समझ नहीं आती मेरे ग्रुप में पूछते हैं, मेरे मॉड्स उनको गाइड करते हैं यार ये ऐसा नहीं ऐसा।
हम्म। सही।
और प्लेटफॉर्म के सीनियर मेंबर जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उनको मैंने ट्रेन किया, बहुत हेल्पफुल है, वो भी काफ़ी गाइड कर रहे होते हैं।
सही।
तो गोरों के लिए पेड है कोर्सेज, पाकिस्तान के लिए मुफ्त है सारे।
सही।
तो किसी बस एक मोहब्बत है लोगों से, और जितना इज़्ज़त मुझे इस कंट्री से मिली है, जितना प्यार रिस्पेक्ट स्टूडेंट्स से मिला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह it's been a blessing.
और इसकी क्या वजह है? सही। हम्म।
और जितना फेम मिला है तो ये अल्लाह ताला की जितना हम शुक्र अदा करें उतना कम है। और इंशाअल्लाह आगे जाकर और भी प्लान्स हैं रिवोल्यूशनरी। तो किसी स्टूडेंट ने सीखना है, एक पोस्ट डाल दें Market Wizards में, I am new, मेरे मॉड्स आपको ए टू जी गाइड कर देंगे।
सही।
कोई क्वेश्चंस होते हैं पूछा करें आपके without any hesitation, no one would laugh. इतनी सख्त मेरे अपने प्लेटफॉर्म में देखें, एक सख्ती ये की हुई कि कोई किसी के ऊपर हाथ हा हा रिएक्ट नहीं कर सकता, किसी के बंदे के पोस्ट के ऊपर हंस नहीं सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर आप देखें, अगर आप एक वेल रेपुटेड कम्युनिटी में बैठे हो, आपके ऊपर कोई हंसता है तो आप इंफीरियरिटी कम्प्लेक्स की वजह से नेक्स्ट टाइम गिल्ट की वजह से पोस्ट नहीं करोगे।
ट्रू। ट्रू।
तो मैंने मॉडरेटर्स को कहा एक हा हा रिएक्ट सीधा ब्लॉक बंदे को, और फिर री अपील करते फिर हम उसको दोबारा एंटर आने देते।
हम्म।
तो काफ़ी सख्त एनवायरनमेंट रखा है इन सब के लिए ताकि ये लोग सीख सकें।
सही। सही। सो आपकी लास्ट अगर मैं आपसे पूछूं कि एक बंदा है और वो इस पूरी कॉन्वर्सेशन से उसको लगता है कि यार there is a potential, I want to learn, बेशक स्लोली हो, ग्रेजुअली हो, कोई स्टूडेंट है, क्या तीन स्टेप्स आपके होंगे इन अ वेरी सिंपल, एक आम बंदा जिसको कुछ भी नहीं पता, आखिरी आप क्या इस हवाले से कहेंगे?
Three steps technical analysis basic TA risk management trading psychology you are good to go ख़त्म बस।
सही। ठीक है।
ये तीन चीज़ें मैंने आपको ख़ुलासा बता दी है तमाम फाइनेंशियल मार्केट्स का। और मेरी एक वीडियोस एक प्लेलिस्ट है YouTube पे ब्रूटल ट्रूथ्स ऑफ ट्रेडिंग मैं हर एक स्टूडेंट से ये कहता हूँ कि before making any decision into the markets एक बार बस ज़िंदगी का इतना टाइम आपने बर्बाद की है Facebook वगैरह पे, दो घंटे इस पॉडकास्ट पे बर्बाद कर लें।
हम्म।
मेरे पॉडकास्ट पे, मेरी रिकॉर्डिंग्स पे कि यार ये ट्रेडिंग की इंडस्ट्री कैसी मैनिपुलेटिव है और मैं इस, मैं किस तरह एक्सेल और थ्राइव कर सकता हूँ।
सही। हम्म।
ये आपके ऊपर मस्ट है। एक दफ़ा सुन लें, इतना टाइम बर्बाद किए दो तीन घंटे इधर ही लगा दें, ठीक है?
सही। सही सही।
और उसके बाद बस you are good to go.
Perfect last last question आपका सबसे बड़ा जो लॉस है वो क्या था? लाइक व्हेन यू स्टार्टेड
मेरा सबसे बड़ा लॉस आपको मैं बताता हूँ इनिशियल स्टेजेस में मगरिब की नमाज़ सख्त सर्दियाँ थी। मैं रिसेंटली न्यू न्यू ट्रेडिंग में आया था तो आ, मैंने एक पोजीशन ली हुई थी दस हज़ार डॉलर से। मैंने ट्रेड ले ली, मैं शावर लेने चला गया। अभी भी मुझे याद है चंद सालों की पहले की बात है। मैं वॉशरूम से निकला, ऊपर एक नोटिफिकेशन था your position has been liquidated.
सही।
दस हज़ार dollar within span of fifteen minutes गए।
सही।
तो अब मैं देख रहा हूँ कि ये क्या हुआ है, ये हुआ मेरे साथ क्या है, मतलब पंद्रह मिनट में दस हज़ार डॉलर गए। तो ये काफ़ी मेरे लिए एक डिप्रेशन टाइप का, मैं एक दो तीन दिन डिप्रेस रहा कि यार ये क्या है, ये हुआ क्या है, मुझे समझ कुछ नहीं आ रही थी।
हम्म।
उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मुझे रिस्क मैनेजमेंट की समझ आई है कि यार हाँ रिस्क मैनेजमेंट कोई चीज़ होती है। टीए तो मेरा स्ट्रॉन्ग था ऑलरेडी, रिस्क मैनेजमेंट नहीं आता, ये सीख ली।
हम्म।
उसके बाद बस अल्लाह ताला ने कामयाबी अता फरमाई।
Perfect perfect thank you so much for your time thank you so much for coming काफ़ी पर्सनली मुझे काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली हैं एज अ ले मैन जिसको बहुत ज़्यादा नहीं पता इस पूरी सॉर्ट ऑफ इंडस्ट्री का।
Welcome.
और कोई भी क्वेश्चंस होगा तो ज़ाहिर है ऑडियंस आई थिंक कमेंट्स में और then you can engage with
बिल्कुल सब ऑडियंस को मेरा प्लेटफॉर्म और मॉडरेटर्स, मेरे जितने भी मॉड्स हैं, आप सबको असिस्ट करने के लिए तैयार हैं।
thank you so much for your time.
ठीक है, वेलकम.